नमस्कार दोस्तों आज हम रेल्वे के बारे में और एक जानकारी लेंगे आज हम जानेंगे की देड़ एंड क्या होता है देड़ एंड इस शब्ड में ही उसका नाम ही और उसका अर्थछुपा है जैसे यहाँ पर अगर कोई गाड़ी आज़ाए अगर इस डायरेक्शन से अगर गाड़ी इस तरफ आ रही है कैमरे के तरफ आ रही है अगर आगे भी कोई गाड़ी है अगर यहां पर में लाइन पेजर कोई गाड़ी है जो आगे है यह पिलाव है है या फिर खड़ी है और अगर इधर से जो गाड़ी आने वाली है उसको डायेक्शन दिया जाता है अब यहां पर यहां पर कि तरफ लगा हुआ है अगर कोई इस station के उस तरब से अगर कोई गाड़ी आती है तो सीधा इस route पे आएगी और ये जाए कि सीधा dead end पे जाएगी क्योंकि क्या है कि अभी कोई गाड़ी के लिए position नहीं है इसको main line पे या कोई दूसरी line पे बेज नहीं से रखते इस कारण इसको सीधा dead end पे बेचते है और यहाँ पे घिर जाएगी अब देख रहे होंगे यहाँ से निकल के सीधा इस route से जो right वाला route है यह से सीधा जाएगी और वहाँ पे जाके घिरेगी यह देखे रेलवे में बहुत बार ऐसी परस्तिती आ जाती है या फिर कुछ कारणों से आ ही जाती है ऐसी स्तितियों में बचने के लिए अगर कोई रेल गाड़ी आगे है और यह गाड़ी इदर से आ रही है अगर दोनों को टक्रा हो जाए या फिर पीछे से भी अगर उसको टक्रा हो जाता है तो गाड़ीयों का नुक्सान तो होई जाता है इसके साथ में जानमाल की भी नुक्सान हो सकती है इसलिए इस डीरेल स्विच को और डीरेल जो डेड एंड है इसको बनाया जाता है डेड जितना बहरी नुखसान होना था भज जाएगा अब यहाँ पर नीछे गिर जाएगी अगर गिर भी जाएगे तो पहले यहाँ पर ही रुख जाएगी यह होता है आपका डेल इंड देख रहे होंगे इस तरह से इसको बनाया जाता है बहूत ही मजबूती से बनाया जाता है इसको ताकि इसके आगे चले ही न अगर कोई गाड़ी अगर बाई अचांस बोड़ रहा हूं ऐसा दो बहुत कमबार होता है लेकिन कभी-कभी अगर हो गया तो इसके आगे गाड़ी जाही नहीं पाएगी इसको रूख के रखेगा इसलिए इसको डेलेंड कहा जाता है यहां पर देख रहे होंगे लाल निशार है यह हर स्टेशन पर रहता है जो भी गाड़ी अगर कोई आईससे सिच्टियेशन में अगर हो जाता है तो इस तरह कि डेलेंड लगा हुआ रहता है इंडियन डिल्प को बहुत स्विटी से चलने वाला काम है और मेरे चैनल को लाइक से और सब्सक्राइब करें ताकि ऐसे जानकरी मैं आपको और भी भेशतान हूँ धन्यवाद दोस्तों